सतना शिरी वाहे गुरू साहिब जीयो बारा वरे गर भास वस जामदे ही सुक लई उदासी माया वेच अतीत होए मनहठ बुद्धना बंध खलासी पाई गुर्दास जी अपनी पचीवी वार दी दस्वी पोड़ी वेच लिख देहन के सुक देव ने बारा वरे माता दे गर वेच रह के जामदे सार ही उदासी कीती माया वेच अतीता होया प्रन्तु उस दे मान दी हठ बुद्धी दी बंध खला सीना होई सुक देव दा शब्दी अर्थ है तोता वैसे सुक देव जी ब्यास जी दे पुत्तर सन एना दे जनम दी अनोखी कथा इस परकार है पार्वती ते शिवजी माहराइदा आपस विच बहुत प्यार सी एक दन कलाश परवत उत्ते इकले बैठे सा पार्वती ने दोमेहत जोड के अर्ज किती हे प्रभू आप दी माया ऐसी है इस्तरी बहुत छेती बुटड हो जादी है जदों हो बुटडी हो जाए ता हो जी पार्वती ते मेरी अटोट प्रीत है मैंनू डर है कि आप ता त्रैकाल एक समान रैन वाले हो पर मेरे ते बुड़ापा जरूर आ जाएगा इस वास्ते में बेंती कर दी है कि मैंनू अमर कथा सुना के अमर कर दे हो मेरे उते बुड़ेपा असर ना करे सदा जवान रहां ते आप दे अंग सांग रहां एह दासी दी प्राथना है शिवजी महराय मौज विच पर सन चेत विराजे सन ओना ने उतर दिता ऐसा ही होएगा ते अमर कथा सुनोन लग पे शिवजी अमर कहानी सुनाई गए उस विले कोले होरता कोई नहीं सी सिर्फ एक तोता सबबी बै उह कथा सुन दा रहा शिवजी चौदे सं के होर कोई कथा ना सुने तांके प्रबुदी माया अथवा रजना विच फार्क ना पवे मरना जमना कैम रहे पर तोता कथा सुनी गया थोड़ी कथा सुन Fau पारवति सो गई उस दे सोनदा शिवजी ने ख्याल ना कीता पारवति दी था तोता ही हुनारा देंदा रहा जदो कथा समाप्त होई ता शिवजी हरान सी के पारवती ता सुत्ती पई सी हुंगारा कौन देंदा रेखा जदो उनाने विख्या ता पता लगा कथा तोता सुनी बैठा सी शिवजी तोतेनू मार नमास ते उठखलो ते तोता नाठके गंगा किनारे पोज गया अग्या के तोता ते पिछे पिछे शिवजी माहराई सांग तोता नाम रेया ते उड़दा उड़दा ब्यास जी दे आश्रम विच आ गया ब्यास रिशी दी तरम पतनी रितू अशनान करके पवित्र कोक सी अमर कथा सुनके तोता अमर ते त्रैकाल दर्शी हो चुक्या सी उसने शिवजी दी क्रोपी तो बचन लेई हवा दा रूप तार्म किता ते ब्यास दी पतनी दे गर्व विच वास कर लेआ इह देखके शिवजी ने आश्रम के तरना मार लेआ के जदो तोता बच्चे दी रूप विच बाहर आएगा ता उसनों मार दियाँगा पर तोता माद गर्व विच बारा साल अंदर ही पक्ती करदा रहा इस तरह बारा साल बीत गए ब्यास दी पतनी बहुत तंग होई उसने अपने पती ते परमात्मा आगे बेंती कीती तरला लया के उस दे हड सौखे कर देते जाण परमात्मा नों दया आई शुकदेव पक्ती करदा सी पक्ती करदय होया देखके प्रमात्मा ने उसनों वाख्या कि हे सुकतेव होन तु बहर आजा, शिवी तनु मार नी सकेगा सुकतेव यानी के तोते ने कहा, हे प्रभू जे मैं बहर आगया, ता माया दा प्रशामा पवेगा ओस प्रशामे ने पजण नी करन देना, शिवी झेल भी हठनी छटना उस वले प्रमात्मा ने अकाश बाणी किती ए नहीं हो सकदा के तुसी सदा गर वेच रहो तुसा दी माता तंग है तो अड़ेते माया समाधी लोण तक असर नहीं करेगी शिवजी भी चले जानगे एकदाम बाहर आजाओ यो परमात्मा दे हुकम नाढ सुकदेव ने जनम लेआ ते जनम लेंदे सार जंगला नू तौर्पया जंगल वेच जाके समाधी लाले ओहो कई साल तपस्या करदा रहा पर किसे नू गुरुता रना कीता गुरुता रन कीते बिना मुक्ती नी हुंदी ते ना ही मन वास्वेच रहंदा है कई साल तप करदा होया बीद गए सेरते लमिया जटावा हो गई या ते सरीर भी वद गया उसने अनजल मुँ ना लाया निर आहार रहा उस दिया लमिया जटावा विच पंचिया ने आलना पालया एक पंचिया दा ऐसा जोड़ा आया जो के अनुभवी परकाश वाला सी एक पंचिय ने दूसरे नूँ आख्या आपनू आलना नहीं सी पौना चाईदा दूसरे ने कहा क्यों की विगन है पहला बोले या एह रिखी तपस्या जरूर करदा है पर है निगुरा निगुरे पुर्ष को रेना पाफ हुंदा है हो सकदा है इस प्रवाव करके अपन नरकानू चले जाईए इसलिए आपन बहुत पोल कर बैठे है दूसरा पंचिय बोलया चलो फिर उड़ चलिये इत्थे रेना ठीक नहीं यह उसला करके ओह पंचिय उड़ गए मोड के ना आए त्रैकाल दर्शी सुकदेव नू पता लगया उसने समाधी खोल लई ते जंगल विचों उठके अपने तरम पिता ब्याश जी दे आश्रम विच पोज गया सुकदेव ने आख्या हे पिता जी पंचिया ने आख्या है के मैं ने गो रहा कोई मेनू गुरु दसो जिसनू मैं तार्ण करा पुतर दी गल सुनके ब्याश जी कुझ सोची पै गए आंतोना ने आपनी रहे योँ पर गट कीती हे पुतर राजा जनक तो बिणा तेरा कोई होर गुरु नी हो सकदा उसनू गुरु तार्ण करला ओदे राज विच पोज जा अपने बाबदा हुकम सुनके सुकदेव राजा जनक दे दरबार विच पोज गया जाद राज महल विच गया ता कोउतक देखके हैरान हो गया ओह कोउतक ए सी के राजा जनक राज महल विच अनोखी दशा विच खलोता सी उसदा एक पैरता कडाहे विच सी ते दूसरा सुन्दर इस्तरीदी नंगी छाती उत्ते रख्या होया सी ए कोउतक सी इसनो सुकदेव ना समझेया ओह हैरान होया खलोता रहा ते मन विच ख्याल करदा रहा एह राजा के में मेरा गुरू बन सकदा है उसे वेले एक होर कौतक होया ओ एस ही के राज़ दूत ने आके सुनेहा दिता के शैर विच आग लग गई है बहुत ही प्यानक अग लगी होई है हौली हौली खबर आई के शैर साड़ गया जेड़ी आग है ओ सेंग पोड़ा यानि के मुख द्रवजे तक पुझ रही है सुकदेव सेंग पोड़ा विच अपनी तुमभी ते कपीन टांके आया सी उसनू ख्याल आया कि उस दी तुमभी ते कपीन कि ते सड़के स्वा ना हो जाए इसलेए हो नाठके बाहर नू जान लगा जदों हो बाहर नू जान लगा ता राजा जनक ने उसनो अवाज मारी ओख लो गया राजा जनक गुसे नाल बोलया वाओ ये रिखी पुतर बारा साल माँ पेट विच पक्ती कीती चोवी साल समधी लाई छती साल वित्रण विच्छों वी मो मायादा त्याग नी हो सकया की करदा रहा शहर सडगे दी चिंता नहीं तेन्नू एक अपनी तूंबी तेक पीन दी चिंता है की एहे चीजा लब नी सक दिया जा दोड़ जा तेरे जैसे मो मायादे दसानू मैं अपना चेला नी बढ़ा सकदा एह आके राजे जनक ने उसनो अपने मैला विचों बार कड़ दता मैला तो वार होके सुकदेव क्रोते हंकारदा शिकार हो गया माया ने ओ सुत्ते कबू पालेया ओ वद कट बोलदा होया अपने बाप कोल पुझा जोदो उसनो सारी वारता सुनाई ता ब्यास ने कहा ए सुकदेव ए सब चूट है उसने तेनू परखन दे वास्ते एक ओतक कीता सी ना शैर नो अगलकी सी ना कोई सड़या सी सिरफ तेरी परख करनी सी पुतर तु परख विच रह गया है सुकदेव ने हाथ जोड के आख्या फिर मैं की करा पिता जी उनता मैं भी शर्मिन्दा हाँ ब्यास ने कहा बेटा ए होता माया दा असर है एक बाप बच्चे नू गुसे होके करों बाहर करदा है ओ गुसा कड़ी पाल लई हुन्दा है बाप बच्चे नू कारसाद लेंदा है ते बच्चा कारा जान्दा है बाप बच्चे दा सदीवी त्याग नी हुन्दा एसे तरह गुरु चे लेदा संबंध है जाओ मोड़ो दे कोड जाओ सुकदेव ने कहा जामा के में मेनू को इराद सो पुतर दी एक अल सुनके ब्यास ने कहा यो कर राजे दे महल कोड चले जा महल दे पच्चिमी पासे जाख लोई ओ थे कच रोखा है उस चरोखे विच्चों दी राजा जनक जूठे पतल सुटेगा जेडे साद्वानू पोजन खोण दे होण गे चरोखे दे हेठा खलोते नू आपपे ही हो देख लवेगा डरना नी शरम ते किरना नी करनी चरोखे हेठा खलोते रेना है पामे जूठ उपर डिके ऐसा करन नाल ही तेनू गुरू दर्शन होण गे बाब कोण सिख्या लैके सुकदेव आशरम विचों चल पया ओह बहुत तेजी नल तुरदा होया राजा जनक दे मेला हेठ पोज गया दसे होईच रोखे हेठा खलो गया उसने अपने आवदा त्या कर लिया योँ अनभव किता जे में उस विच सौच ग्यान जां चेतन तां नई सी ओहो एक पत्थरदा अचेत बोत सी जिस उत्ते राजा जनक जुठे पतल सुड़दा गया सद्गुरू रामदाजी ने अपनी बाणी विच पुरमाया है जात न जात देख मत परम हो सुक जनक पकी लग त्यावेगो जूठन जूठ पई सेर उपर खिन मनुआ तिल न डुलावेगो सद्गुरू जी फरमोदे हन के हे गुर्शिको उच ते नीच जाती जां कोल दा ख्याल छड़ो एता एक परम है असल वेक श्रीर करके ते आत्मा करके उच्चे ते नीवे एक ही समान हन पक्ती दी दुनिया ता वैसे ही अनोखी है सुक देव खुलोता रहा राजा जनक उसुते जूट सिटी गया इस तरह बारा साल लंग गय एक दिन राजे जनक नू तरस आही गया उसने अपने कोड सद्या उसनों इशनान करा एतों ही गल्ला मुकी राजे जनक ने सुक देव दा होर इमत्यान लेना चाहया ओ इमत्यान ए के सुक देव उत्ते नारी दी सुंदरता असर कर दी है जा नहीं उसने तेल दी थाली परी अडोल सुक देव दे हाथ उत्ते ते राख दती होन थाली ऐसी सी के जे उस विज ते आना रख्या जान्दा ता ओह उलर के डिग पैनी सी ते आन रखना ते तुरे जाना हे रिखी पुतर ए थाली ना उलरे ते ना डुले सारे शहर दिया पर करमा करके आओ देखना राविच कोई ठेड़ा ना लगे हाथ उत्ते थाली चोके सुकदेव चल पया राविच राग रंग हो रहे सन इस्त्रियां सोने लिवास ते हार शिंगार करके मंगला चार कर रहिया सन के ते गीत गय जा रहे सन ते के ते ना छो रहा सी रिखी पुतर नू देखन वास्ते वी अनेका नारियां आगईयां वना ने देख्या पर सुकदेव ने किसे वल ना देख्या ओ तेल दी थाली विचों अपना चेहरा देखदा होया चल आ गया अपने पडा ते पोच गया रता वी डुले आना राजा जनक बडा प्रसान होया ते उसने सुकदेव नू अपना चेला बना लेा सुकदेव ऐसा पकत होया के जे सुत्य माया ने रता भी असर ना किता ओह जनमतों सिद सी मनोखनू माया ही किते बंदी है जे माया असर ना करे ता जीव के ते टेक के नहीं बैठता ओ चल्दा फिर दा रिंदा है ऐसा ही मुनी सुकदेव दा हाल सी ओ लगातार ही चल्दा रिंदा ऐसा ब्रह्म ग्यनी हो गया सी के मिट्टी ते सोने पुरुष ते नारी विच कोई पेद नहीं सी रहा संत मंडलिया नाड विचरदा रिंदा सी उसने काम, क्रोध, हंकार, लालच ते मो अधक नू मार लेया सी एक बार आख दे हन प्रभु ने उस दी परक करनी चाही संत मंडलिया नाड विचरदा होया गंगा दे के नारे पुजया अगे इस्त्रियां इश्णान कर रहियां सन इसने ख्याल ना कीता आप एक पासे इश्ान करन लगपया इश्णान करके तुरन लगगा ता एक अती सुंधर, ते जवान इस्त्री नाच कर दी हो याय इना दे अगे होके नचन लगपय ऐसे हाप आव दिखाए जो मन मोहने सन पर सुखदेव दे मन अते नेत्रा उते उस दा कोई असर ना होया ओह अडोल रहे ते अगे चले गए सुखदेव मुणी ने ते आन ही ना किता इस तरी शर्मिंदी हो गई उस दिन तों बाद सुखदे मुणी दी कोई प्रिख्या नी होई जात न जात देख मत पर्म हो सुख जनक पगी लगते आवेगो जूठन जूठ पई सिर उपर खिन मनुआ तिल ना डुलावेगो हो यहां पुला चुकादी ख्यमा बक्षणी जी दासन वाग्या देओ वाह गुरु जी का खालसा वाह गुरु जी की फते